आप सभी का स्टडी विद कॉन्सेप्ट चैनल पर स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारी महा-सीरीज के अंतर्गत। और इस महा-सीरीज में आपकी तैयारी को एकदम समग्र तैयारी करवाने के उद्देश्य से चलाई जा रही है, जिसमें प्री और मेंस की सारी चीज़ें उनको कवर किया जाएगा। इसके साथ साथ आपको प्री का क्रैश कोर्स भी चल रहा है, जो आपकी प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे यूपीएससी या statepcs के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो वो सारी चीज़ें हैं वो हम इसमें कवर करवा रहे हैं। आप सभी से सबसे पहले ये निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में पहुँचे। जो हमारी महा-सीरीज चल रही थी उसके अंतर्गत हम पॉलिटी वाले पार्ट को पढ़ रहे थे, जिसके लगभग लगभग 29 लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं। अब कुछ ही लेक्चरों में इसको हम कंप्लीट कर देंगे, जिसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। अगर प्रारंभिक क्षेत्राधिकार की अगर मैं बात करूं तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत जो Supremecourt का हम टॉपिक पढ़ रहे थे न्यायपालिका का, न्यायपालिका में हम Supremecourt पढ़ रहे थे, जिसमें Supremecourt की बहुत सारी चीज़ें हमने पहले पढ़ ली और बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हम पहले से डिस्कशन कर चुके हैं पिछले वीडियो में। तो अब इसमें हमारा टॉपिक है प्रारंभिक क्षेत्राधिकार, यानी कि Supremecourt के जुडिक्शन है उनको पढ़ेंगे, Supremecourt का जुडिक्शन कहाँ कहाँ पर है, ठीक है ना। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर कवर हो रही है। तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत सबसे पहले हम जानेंगे कि Supremecourt का जो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है इसका महत्व क्या है और इसमें क्या-क्या विषय आते हैं। अगर मैं महत्व की बात करूँ, सबसे महत्वपूर्ण है कि प्रारंभिक क्षेत्राधिकार Supremecourt का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्राधिकार है, जहां ऐसे विवाद, ऐसे मुद्दे आते हैं जिनको केवल और केवल Supremecourt ही सुन सकता है। अर्थात प्रारंभिक क्षेत्राधिकार Supremecourt को संघीय न्यायालय के रूप में डिफाइन करता है या सर्वोच्च न्यायालय के रूप में, क्योंकि यह प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के ही ऐसे मुद्दे हैं जो कहीं और जगह नहीं आते, डायरेक्टली वो मुद्दे Supremecourt में ही आएंगे। तो इसलिए प्रारंभिक क्षेत्राधिकार Supremecourt का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्राधिकार है। यानी कि जितने भी संघीय मामलों से जुड़े हुए, ये ध्यान रखना, थोड़ा इसका स्कैन ढंग से नहीं हुआ इसलिए थोड़ा क्लियर नहीं आया, लेकिन ध्यान रखना, संघीय मामलों का विवाद का निपटान तंत्र के रूप में Supremecourt के क्षेत्राधिकार है, यानी संघीय विषय। और संघीय विषय में क्या हो सकते हैं? केंद्र में राज्य के बीच में विवाद, किस बीच का विवाद? कोई विषय को लेकर, स्पेशली सातवीं अनुसूची को लेकर, क्षेत्राधिकार को लेकर। तो केंद्र और राज्य के बीच में अगर विवाद है तो उसका निपटान डायरेक्टली कहाँ होगा? Supremecourt में होगा, संघीय न्यायालय के रूप में होगा। तो Supremecourt का सबसे महत्वपूर्ण क्षेत्राधिकार ही है। दूसरा, अगर मान लें एक ही हो सकता है कि अगर राज्य, अगर राज्यों के बीच में कोई विवाद हो सकता है, उनसे सीमा विवाद हो, हो सकता है उनके विषयों को लेकर कुछ विषयों को विवाद हो, तो इन मुद्दों का निपटान भी कहाँ पर होता है? डायरेक्टली Supremecourt में। ये डायरेक्टली Supremecourt के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आते हैं, जितने भी संघीय मामले जुड़े हुए हैं। लेकिन आपको एक चीज अभी हमने पढ़ा था कि जरूर नहीं कि हर संघीय मामला Supremecourt में आओ, क्योंकि हमारे यहाँ Supremecourt स्वतंत्र तो है परंतु सर्वोच्च नहीं है, क्योंकि हमने कुछ क्षेत्राधिकार Supremecourt से बाहर रखे हुए हैं। जैसे अगर कोई संधि या समझौता जो संविधान पूर्व किया गया था और आज भी वो लागू है, वो Supremecourt के क्षेत्राधिकार से बाहर होंगे। दूसरा, अगर राज्यों के बीच में नदी जल विवाद है, उसको आर्टिकल 262 के अंतर्गत संसद को पावर है कि वो इस इस नदी जल विवाद के मुद्दे को समाधान करने के लिए अलग से एक कमीशन बना सकती है, आयोग बना सकती है। तो ये विषय भी Supremecourt के क्षेत्राधिकार से बाहर है। तो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार Supremecourt का महत्वपूर्ण है, जिसमें संघीय विषय आते हैं, लेकिन सारे संघीय विषय Supremecourt के क्षेत्राधिकार नहीं आते, क्योंकि कुछ विषय ऐसे होते हैं जो Supremecourt के क्षेत्राधिकार से बाहर होते हैं, जिसमें एक ये हो गया, एक ये हो गया। दूसरा, अगर संघ और राज्यों के बीच में विवाद है, कैसा, अगर कोई विधायी विधायी विवाद है तो वो तो क्षेत्राधिकार में आएगा, लेकिन वित्तीय विवाद है उस क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आएगा। ये Supremecourt का प्राइमरी क्षेत्राधिकार है। प्राइमरी क्षेत्राधिकार का मतलब है कि सुप्रीम ऐसे विषय जो डायरेक्टली Supremecourt में ही आ सकते हैं, उन्हें प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के अंतर्गत शामिल किया गया। दूसरा, Supremecourt का एक महत्वपूर्ण क्षेत्राधिकार है रिट जारी करने का अधिकार। देखो, आपको पता है कि रिट जारी करने का अधिकार Supremecourt को भी है और हाई कोर्ट को भी है। Supremecourt को यह अधिकार आर्टिकल 32 में मिलता है, हाई कोर्ट को यह अधिकार आर्टिकल 226 में मिलता है रिट जारी करने का। और रिट यानी कोई अधिकारों की सुरक्षा के लिए रिट, जो हमने पढ़ा था मौलिक अधिकारों के अंदर। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, Supremecourt का यह क्षेत्राधिकार स्वयं में एक फंडामेंटल राइट है आर्टिकल 32 के अंदर। हालांकि Supremecourt रिट केवल मौलिक अधिकारों की ही जारी कर सकता है, लेकिन Supremecourt का जो क्षेत्राधिकार है फंडामेंटल राइटों के अंतर्गत है, अतः Supremecourt को रिट जारी करना क्या है, बाध्यकारी है। क्यों? क्योंकि ये फंडामेंटल राइट के अंतर्गत है। वहीं दूसरी ओर हाई कोर्ट को अगर यह अधिकार है, ये कानूनी अधिकार है, हालांकि फंडामेंटल राइटों पे भी हाई कोर्ट इस पर रिट जारी कर सकता है। हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट और अदर कानूनी राइट उन सभी पर रिट जारी कर सकता है। अर्थात हाई कोर्ट का क्षेत्राधिकार Supremecourt की तुलना में ज़्यादा होता है, ध्यान रखना। Supremecourt रिट केवल और केवल आर्टिकल 32 के अंतर्गत फंडामेंटल राइटों को ही रिट जारी कर सकता है, जबकि हाई कोर्ट रिट जारी करने के लिए फंडामेंटल राइट की भी कर सकता है और अदर राइट है उनकी भी कर सकता है। इसलिए Supremecourt के क्षेत्राधिकार हाई कोर्ट की तुलना में सीमित हो जाते हैं। तो अगर हम रिट क्षेत्राधिकार की बात करें तो इसमें मौलिक अधिकारों को लेकर के जो आर्टिकल 32 में है उसको संबंधित रिट इसी में आती है, जो हमने पांच रिटें पढ़ी। दूसरा, यह है Supremecourt का सहवर्ती क्षेत्र। जैसे यह सहवर्ती क्यों है? क्योंकि देखो प्रारंभिक क्षेत्राधिकार है, ये, ये यूनिक है, ये हाई कोर्टों के पास नहीं होता। लेकिन रिट जारी करने का क्षेत्राधिकार सहवर्ती है, क्योंकि ये हाई कोर्टों के पास भी होता है और स्पेशली हाई कोर्टों के पास तो ज़्यादा व्यापक होता है। क्यों? क्योंकि हाई कोर्ट फंडामेंटल राइट के अलावा अदर जो कानूनी राइट है उन पे भी रिट जारी कर सकते हैं। इस आधार पर Supremecourt का क्षेत्राधिकार हाई कोर्ट की तुलना में सीमित है। इसके बाद Supremecourt का एक अलग क्षेत्राधिकार है अपीलेट। अगर अपीलेट अधिकार की बात करें हम, अपीलीय क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार का मतलब अगर हम कहें तो ये है कि <clears throat> Supremecourt है वो अधीनस्थ न्यायालय, स्पेशली हाई कोर्ट के मामलों की एक तो क्या कर सकता है, सुनवाई कर सकता है, और दूसरी बात चाहे वो सिविल मामले हो या दांडिक मामले हो, दूसरी बात संविधान की कोई व्याख्या से संबंधित कोई व्याख्या, संविधान की व्याख्या तो ध्यान रखना हाई कोर्ट भी करते हैं, लेकिन उसी का इंटरप्रिटेशन अगर Supremecourt भी करता है तो संविधान की व्याख्या से संबंधित कोई मुद्दे हैं उसकी व्याख्या Supremecourt के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत आएगा। इसके अलावा एक होती है स्पेशल लीव पिटीशन। ध्यान रखना special leave petition Supreme Court की अपनी डिस्क्रिमिनेशन पावर होती है, बाध्यकारी पावर नहीं होती। चाहे Supremecourt इसको यूज कर सकता है चाहे नहीं भी यूज कर सकता है। सेकंड चीज, और किसी न्यायालय को नहीं मिल, इसका मतलब कब यूज कर Supremecourt सबसे ज़्यादा मिलता है, अगर Supremecourt को लगता है कि किसी व्यक्ति को न्याय नहीं मिल रहा तो Supremecourt इस रिट के अंतर्गत उस व्यक्ति को न्याय दिला सकता है, स्पेशल लीव पिटीशन। ठीक है। इसके अलावा Supremecourt का एक क्षेत्राधिकार है, उसे बोलते हैं हम एडवाइजरी पावर। क्या? एडवाइजरी पावर, यानी कि एडवाइजरी किसको? Supremecourt ध्यान रखना हमारे राष्ट्रपति को क्या देता है, परामर्श देता है, और राष्ट्रपति Supremecourt से परामर्श लेता है। Supremecourt देता है आर्टिकल 143 के अंतर्गत, ध्यान रखना किस आर्टिकल के अंदर, वन और राष्ट्रपति किस आर्टिकल के अंदर लेता है, आर्टिकल 72 के अंदर। ये फेमस आर्टिकल है, ये तो कम से कम आपको याद होना चाहिए, ध्यान रखना। लेकिन इसमें एक चीज़ आपको थोड़ा समझनी है, तो ध्यान रखना, Supremecourt है, हाई कोर्ट Supremecourt है, वो राष्ट्रपति के सामने विभिन्न प्रकार के महत्वपूर्ण मुद्दे हैं जो राष्ट्रीय हित के लिए हो, उन मुद्दों पर कुछ विचार विमर्श और सलाह कर सकता है। अर्थात आर्टिकल 143 के अंतर्गत राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श ले सकता है Supremecourt से, और राष्ट्रपति की पावर आर्टिकल 72 के अंतर्गत है, Supremecourt को आर्टिकल 143 के अंतर्गत है। कोई कानूनी मुद्दा है उससे संबंधित। 1950 से पूर्व राज्यों के बीच के जो मुद्दे हैं वो भी इसमें मंत्रणा के अंतर्गत पार्ट होते हैं। लेकिन ध्यान रखना ये जो सलाह है ना, ये दो प्रकार की होती है, एक होती है गैर बाध्यकारी, ध्यान रखना, और एक होती है बाध्यकारी। दो चीज़ होती है। देखो दो चीज़ आप समझ लेना हमेशा। सबसे बड़ी बात है कि जो Supremecourt राष्ट्रपति को सलाह देता है, इस सलाह को राष्ट्रपति मान सकता है, नहीं मान सकता, पहली बात। दूसरी बात, अगर राष्ट्रपति Supremecourt से सामान्य विषय पर कोई सलाह लेता है तो Supremecourt राष्ट्रपति को दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता। तीसरी बात, अगर कोई संधि या समझौता जो 1950 से पूर्व लागू हुए हैं, उनसे अगर राष्ट्रपति को Supremecourt पर, Supremecourt से उन मुद्दों पर सलाह लेनी है तो Supremecourt को सलाह देना तो बाध्यकारी, राष्ट्रपति माने या ना माने। तीन पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। पहला, सामान्य विषय पर Supremecourt सलाह ले भी सकता है और राष्ट्रपति सलाह दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता, दोनों बाध्यकारी नहीं है। सेकंड बात, अगर कोई ऐसे विषय जो संविधान से पूर्व लागू हुए और उन संधि समझौते से संबंधित अगर राष्ट्रपति Supremecourt से सलाह ले रहा है तो Supremecourt सलाह देने के लिए बाध्य है, राष्ट्रपति बाध्य नहीं होगा। तो ये कहा जाता है कि जो सलाहें हैं ये बाध्यकारी तो नहीं होती कि मान लो राष्ट्रपति ने Supremecourt से किसी मुद्दे पर लेकर सलाह ली तो उसका बाध्यकारी तो नहीं है, फिर उसका महत्व क्या, इंपॉर्टेंट क्या? तो सबसे बड़ी बात है कि अगर किसी मुद्दे पर मान लो कोई महत्वपूर्ण मुद्दा है और राष्ट्रपति ने महत्वपूर्ण मुद्दे पर Supremecourt की सलाह मांगी, Supremecourt ने डिसीजन दिया कि हाँ इस मुद्दे पर हमें ये करना चाहिए, हो सकता है कि सरकार उसको नहीं माने, लेकिन न्याय के निर्णयों में वो महत्वपूर्ण हो जाती है। जो गैर सर्वोच्च न्यायालय की जो परामर्श गैर बाध्यकारी होती है, अर्थात बाध्यकारी नहीं होती। इस्माइली फारूकी बाद में Supremecourt ने खुद दिया कि हम स्वयं हर मुद्दे पर परामर्श देना बाध्य नहीं है। अर्थात वही जो बात मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि सामान्य विषयों पर Supremecourt राष्ट्रपति को सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है। इसलिए Supremecourt ने जब मामला ये मंदिर का आया, बाबरी मंदिर और मस्जिद वाला जो बाबरी मंदिर जो अयोध्या मंदिर है, इसको लेकर के जब मामला आया था तो Supremecourt ने, राष्ट्रपति ने Supremecourt से सलाह मांगी कि भाई इसमें हमें क्या करना चाहिए। Supremecourt ने मना कर दिया इस्लाम इस्माइल फारूकी मामले में कि हम आपको सलाह देने के लिए बाध्य नहीं है, हम आपको सलाह नहीं देते, ध्यान रखना। तो इसलिए जब बाध्य नहीं है तो उसका क्या फ़ायदा है सलाह देने का। तो देखो कि सबसे बड़ी बात है कि अगर सर्वोच्च न्यायालय सरकार को परामर्श देता है और सरकार उसको माने ना माने कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उस सर्वोच्च न्यायालय की उस सलाह का कुछ महत्व होता है। जैसे अगर उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय हाई कोर्ट, ध्यान रखना, सर्वोच्च न्यायालय ने अगर किसी राष्ट्रपति को सलाह देते टाइम किसी चीज़ के बारे में ये बोला है कि हमें ऐसा करना चाहिए कोई डिसीजन पे, तो सरकार तो मत माने, लेकिन वो अधीनस्थ कोर्ट, चाहे हाई कोर्ट है या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, उनके लिए उसको मानना बाध्यकारी हो जाता है। उनके लिए तो क्या जाता है, एक तरह का निर्णय के रूप में काम करता है, डिसीजन के रूप में काम करता है, ठीक है। तो पहली बात ये हो। दूसरा, सर्वोच्च न्यायालय के अगर मान लें सार्वजनिक पत्र, ध्यान रखना ये बात ठीक है, सर्वोच्च न्यायालय जो सलाह देता है उस सलाह को राज्य माने नहीं माने, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय अपना एक ओपिनियन रख देता है, क्योंकि जनता द्वारा निर्वाचित सरकार अंतिम रूप से शक्ति का स्रोत होती है, वो माने या ना माने। तो लेकिन का, सर्वोच्च न्यायालय कानूनी परामर्श मांग ली अगर मान लें किसी मुद्दे पे, इस बार तो जैसे मान लें कोई राष्ट्रपति ने किसी एक्स मुद्दे पर सलाह मांग ली और सर्वोच्च न्यायालय ने दी, राष्ट्रपति ने उस टाइम तो नहीं मानी, लेकिन उस सलाह को बेस बना करके, ध्यान रखना, सरकार कोई, संसद कोई कानून बना सकती है और उसका न्यायपालिका फिर रिव्यू नहीं करेगी, क्योंकि वही विषय Supremecourt ने खुद आगे से बोला था। तो ऐसे मुद्दे भी उनके लिए महत्वपूर्ण हो जाते हैं, इसलिए बोला जाता है। और दूसरी बात, अगर हम बात करें संवैधानिक सर्वोच्च न्यायालय के परामर्श की, तो सबसे बड़ी बात है कॉलेजियम सिस्टम आया। कॉलेजियम सिस्टम इसी परामर्श का ही परिणाम था, आपको पता है। पहले परामर्श सामान्य देते थे, धीरे धीरे इसको क्या कर दिया, बाध्यकारी कर दिया। तो इसलिए अगर हम बोलें कि कौन नॉर्मली कि Supremecourt की जो परामर्श है उसका कोई मूल्य नहीं होता, ये गलत बात है। Supremecourt की परामर्श काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। पहली बात, वो अभिलेख न्यायालय के रूप में काम करती है, अर्थात सुपीरियर डिसीजन के रूप में काम करती है। उसको मानना हर हाई कोर्ट या हर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए बाध्यकारी हो जाता है। सेकंड चीज़ अगर हम बात करें इसमें, सेकंड ये है कि कोई महत्वपूर्ण विषय पर अगर सरकार ने सलाह मांगी है तो डेफिनेटली सरकार आगे उसको काम ले सकती है, उस टाइम के लिए नहीं। और कई महत्वपूर्ण इसलिए राष्ट्रपति को परामर्श देने के दौरान कम से कम पाँच बेंच उपस्थित होने चाहिए, ये चीज़ ध्यान रखना। अगर किसी मुद्दे पर राष्ट्रपति को सलाह देनी है तो कम से कम पाँच बेंच उसमें उपस्थित होना जरूरी है। पाँच सदस्यों की पीठ है उसमें ये काम करती है। इतिहास में Kerala education bill 1958, Berubari case 1960, special court reference case, इन केसों में कई बार सलाहें मांगी गई थी Supremecourt से, ठीक है। इसके बाद अगला, जैसा कि मैं आपको बता रहा था दोस्तों, Supremecourt के पास एक पावर होती है। यूपीएससी प्री में एक क्वेश्चन पूछा भी गया था 2018 के समथिंग, पूर्ण जस्टिस, फुली जस्टिस, पूर्ण न्याय की स्थापना, अर्थात इस आर्टिकल 150 42 के अंतर्गत Supremecourt को एक स्पेशल पावर दी गई। और स्पेशल पावर यह कि अगर कोई डिसीजन संसद भी लागू नहीं कर पा रही, अगर कोई डिसीजन कोई जगह निर्णय लागू नहीं हो रहा, उस निर्णय को लागू करवाने की जिम्मेदारी Supremecourt के पास है। Supremecourt का वो निर्णय सबके लिए बाध्यकारी होता है। तो ज़्यादातर मामले Supremecourt जो देता है ना डिसीजन, इसी पावर का यूज करते हुए देता है। इसके अलावा आर्टिकल 145 के अंतर्गत, ये थोड़ा प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है, Supremecourt संविधान की व्याख्या करता है ना, वो पावर आर्टिकल 145 के अंतर्गत Supremecourt को दी गई है, ठीक है ना। ये सलाहकारी हमने देख ली अभी, ठीक है ना, सलाहकारी का महत्व आपको बता दिया। अभिलेख न्यायालय, इसके बाद Supremecourt अभिलेख न्यायालय के रूप में काम करता है, वो मैंने बता दिया। अभिलेख न्यायालय का मतलब है कि Supremecourt के जो डिसीजन है वो सभी अन्य न्यायालयों में मानना बाध्यकारी होता है। मतलब Supremecourt के जो भी डिसीजन होते हैं वो अन्य न्यायालयों के लिए क्या बन जाते हैं, आदेश बन जाते हैं। और दूसरा, इसके इसे अवमानना का दंड देने का भी अधिकार है। अगर कोई इसको डिसीजन को नहीं माने तो ये कंटेम्प्ट का केस लगा करके उसको दंड दे सकता है। इसके बाद आती है Supremecourt की एक रिव्यू रिट।
रिव्यू रिट यानी पुनरावलोकन याचिका। ये पुनरावलोकन याचिका Supremecourt अपने ही डिसीजन का अगर, अगर मान लें कोई तीस, तीन सदस्यीय पीठ ने डिसीजन दिया है तो उसका रिव्यू पाँच सदस्य कर सकते हैं, पाँच ने दिया है तो उसका सात कर सकते हैं। जैसे अगर कि हम बात करें गोलकनाथ बाद, तो उसको ग्यारह सदस्य पीठ ने दिया था, तो केशवानंद भारती बाद ने उसी डिसीजन वही था, उसी का रिव्यू करना था, उसको दिया तेरह सदस्य ने। तो Supremecourt अपने ही पूर्व के निर्णय के विरुद्ध रिव्यू करना हो तब यह याचिका लग सकती है। इस, इसकी रिव्यू कर सकता है किसी मुद्दे पर। अगर Supremecourt को डिसीजन दिया गया है तो विद इन थर्टी डे, उस डिसीजन के विद इन थर्टी डेज उसका रिव्यू किया जा सकता है, उसके बाद उसका रिव्यू करना पॉसिबल नहीं है। और दूसरी बात, रिव्यू करने से पहले एक वरिष्ठ वकील, एक न्यायाधीश द्वारा प्रमाणित होना चाहिए कि यह डिसीजन रिव्यू करने लायक है, तभी उसका रिव्यू किया जाएगा। यह है Supremecourt की रिव्यू। या आपने दिल्ली गैंगरेप हुआ था, उसमें बहुत सारी पैटर्न के बारे में सुना होगा। पहले उन्होंने नॉर्मल याचिका काम करी, फिर रिव्यू याचिका पाया, फिर वो क्यूरेटिव याचिका पाए, मतलब बहुत सारे हथकंडे उन्होंने यूज किया, एंड में उनको फांसी की सज़ा मिली गई। दूसरा होता है क्यूरेटिव पिटीशन। यदि कोई व्यक्ति जिसके साथ घोर अन्याय हुआ है और उसकी ये रिव्यू पिटीशन रिजेक्ट कर दे, तो ऐसी स्थिति में उसके पास एक और विकल्प होता है क्यूरेटिव पिटीशन का। क्यूरेटिव पिटीशन के अंतर्गत तीन, इसे, इसे जाने का तीन वरिष्ठतम न्यायाधीशों और एक उस न्यायाधीश के द्वारा प्रमाणित किया जाना चाहिए जो पहले निर्णय। तीन वरिष्ठतम न्यायाधीश ये वेरीफाई कर दे कि हाँ सच में इस व्यक्ति के साथ निर्णय हुआ है। हो सकता है जिस समय डिसीजन दिया गया था उस समय हो सकता है इस व्यक्ति के पास कोई प्रूफ नहीं थे, प्रूफों के अभाव में हो सकता है इसके साथ अन्याय हुआ है। तो ऐसी स्थिति में इसके डिसीजन को दोबारा सुना जाए तो तीन न्यायाधीश सर्टिफाइड करेंगे, स्पेशली एक न्यायाधीश वो होगा जिसने पहले वाला डिसीजन दिया हो, तब हम क्यूरेटिव पिटीशन का यूज कर सकते हैं। तो यह है, और इसका डिसीजन सामान्यतः उसी बेंच से, बेंच से दिलाया जाता है जो पहले दिया हो, ठीक है ना, इसलिए यह है क्यूरेटिव पिटीशन। तो ये बेसिकली हाई Supremecourt से जुड़ी हुई बेसिक चीज़ें थी। Supreme Court major important syllabus का पार्ट था और ये न्यायपालिका का सबसे अहम कड़ी था। इसके बाद पावर में अगर देखें तो Supremecourt हाई कोर्ट में नॉर्मली पावर को हमने सेपरेशन कर दिया, बस एक संघीय न्यायालय वाली, बाकी ज़्यादातर पावर सेम होती है। इसके बाद हाई कोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो अब हाई कोर्ट को पढ़ते हैं हम थोड़ा सा। हाई कोर्ट, हाई कोर्ट जैसा कि आपको पता है दोस्तों, हमने शासन व्यवस्था है वो कैसी अपनाई है, संघात्मक, जिसमें संघ और राज्य दोनों अलग है और स्वायत्त, यानी कि इसके अधीन नहीं है। लेकिन न्यायपालिका है हमने दोस्तों वो अपनाई एकीकृत, और एकीकृत में यह कि Supremecourt के अधीनस्थ हाई कोर्ट और हाई कोर्ट के अधीनस्थ डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, लोकल कोर्ट, यानी कि अधीनस्थ होंगे, स्वायत्त और समकक्ष नहीं होंगे। तो हमारे यहाँ जो न्यायिक प्रणाली है वो एकीकृत न्याय प्रणाली है, और एकीकृत न्याय प्रणाली में है कि Supremecourt के नीचे हाई कोर्ट और अन्य न्यायालय उसी के नीचे काम करेंगे और अधीनस्थ न्यायालय के ऊपर हाई कोर्ट काम करेगा, मतलब सीनियरिटी का एक क्रम रहेगा। ये होगा।
इसके अलावा ये था इसमें कि संसद एक कानून बना करके किसी हाई कोर्ट को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए कर सकती है। आपको पता ही है बहुत सारे राज्यों के, जैसे बम्बई हाई कोर्ट है, ये गोवा और बम्बई के लिए है ये। इसके अलावा केरल का हाई कोर्ट है, वो लक्षद्वीप और केरल के लिए है। इसी प्रकार चेन्नई हाई कोर्ट है, वो अंडमान और चेन्नई के लिए। ऐसे कई मतलब वो है। या नॉर्थ ईस्ट के लिए असम हाई कोर्ट हो गया, गुवाहाटी। तो संसद को पावर है कि वो किसी भी, जैसे एक चंडीगढ़ हाई कोर्ट है, वो चंडीगढ़ के लिए, पंजाब के लिए, हरियाणा के लिए हो गया। तो जो हाई कोर्ट है, संसद को ये पावर है कि वो विधि बना करके किसी हाई कोर्ट को, विधि बना करके किसी हाई कोर्ट को क्या कर सकती है, दो या दो से अधिक राज्यों के लिए अलॉट कर सकती है। एक राज्य में इनकी एक से अधिक पीठ भी हो सकती है, बेंच। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखते होंगे तो राजस्थान में अगर देखेंगे तो जोधपुर उसका मेन है, जयपुर में उसकी बेंच है। महाराष्ट्र में अगर देखोगे तो बम्बई, नागपुर, औरंगाबाद, यहाँ हाई कोर्ट के अलग अलग बेंच है। बेंच अगर मान लो कोई बड़ा राज्य है तो उसमें छोटी छोटी बेंचेज बना जाती है ताकि डिसीजनों की सुनवाई वहाँ पर हो जाए। तो ठीक इसी प्रकार से इसकी बेंच हाई कोर्ट की एक से अधिक बेंच हो सकती है। अगर हाई कोर्ट के अगर स्ट्रक्चर की हम बात करें संगठन की, तो हाई कोर्ट में एक चीफ जस्टिस व अन्य न्यायाधीश होते हैं और अन्य न्यायाधीशों की संख्या कितनी रखनी है डिसाइड करते कौन? राष्ट्रपति। जबकि Supremecourt में कौन डिसाइड करती है? संसद। ये अंतर ध्यान रखना, प्री में गलत मत कर देना। इनके वेतन भत्ते भारत की संसद, ध्यान रखना, Supremecourt के हाई कोर्ट के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते भारत की संसद निधि से दिए जाते हैं, ना कि स्टेट की संसद निधि से। दूसरा, संसदीय विधि द्वारा इनके क्षेत्राधिकार को बढ़ाया जाता है, संसद कानून बढ़ा करके। राज्य विधानसभाएं इसमें कुछ नहीं कर सकती, संसदीय कानून बना करके इसको घटा सकती है और बढ़ा सकती है। दूसरा, अगर न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है तो इसमें दो कॉलेजियम चलते हैं, ध्यान रखना। जैसे मान लो राजस्थान हाई कोर्ट में कोई न्यायाधीश नियुक्ति करना है तो यहाँ पर सबसे पहले नाम भेजेगा वन प्लस टू इस कोर्ट के हाई कोर्ट, यानी वन प्लस चीफ जस्टिस और दो सीनियर वरिष्ठ जजेस एक नाम भेजेंगे कहाँ पर? Supremecourt में, यानी कि Supremecourt का कॉलेजियम ये होगा, ये वन प्लस फोर का होता है। ये नाम यहाँ जाएंगे, इसके बाद ये नाम भेजे जाएंगे सरकार के पास। तो दो तरह से इसमें कॉलेजियम काम कर रहा है, एक तो हाई कोर्ट का कॉलेजियम और एक Supremecourt का। मोस्टली Supremecourt का कॉलेजियम का डिसीजन होता है इसमें, और Supremecourt का कॉलेजियम डिसीजन, लेकिन Supremecourt के कॉलेजियम को बस सलाह देते हैं ये हाई कोर्ट का कॉलेजियम कि भाई वन प्लस टू बैठ के भाई हम इस आदमी का नाम भेजना चाहते हैं, इसको हम हाई कोर्ट के रूप में अपॉइंटमेंट करवाना चाहते हैं, आपका क्या हो, ठीक है। तो उस आधार पर नियुक्ति की प्रोसेस सेम होती है। इनका शपथ वही तीसरी अनुसूची के अंतर्गत होती है और गवर्नर शपथ दिलाता है, ध्यान रखना इनको, और Supremecourt को राष्ट्रपति शपथ दिलाता है। न्यायाधीशों का स्थानांतरण वही कॉलेजियम के माध्यम से होता है, लेकिन ध्यान रखना हमारा कॉलेजियम और उसमें दो चीफ जस्टिस, एक तो वह न्यायालय जहां से वो न्यायाधीश जाएगा और एक न्यायालय वह न्यायालय जहां पर न्यायाधीश आएगा, उन दोनों न्यायालयों के न्यायाधीशों को इसमें शामिल किया जाता है। इसके क्षेत्राधिकार की अगर मैं बात करूं जूरिडिक्शन की, किसके? हाई कोर्ट की, तो पहला है इसका प्राइमरी जुरिडिक्शन। प्राइमरी जुरिडिक्शन इसका अपीलीय क्षेत्राधिकार होता है, ध्यान रखना, क्योंकि मोस्टली ये क्या होता है, बीच का कोर्ट होता है, ज़्यादातर नीचे वाले मुद्दे हैं उनकी क्या करता है, अपील कर, सुनवाई करता है, अपील करता है, हाई कोर्ट उनकी अपील की सुनवाई करता है, क्योंकि ज़्यादातर डिसीजन डिस्ट्रिक्ट कोर्ट या जो सबऑर्डिनेट कोर्ट के द्वारा दिए जाते हैं, इनको बहुत सारे डिसीजनों में वो पावर नहीं होती, तो इसलिए अंतिम रूप से कई मामले डायरेक्टली इसके पास आएंगे आएंगे अपील के रूप में। तो अपील ये न्यायालय के रूप में भी इसको बोला जाता है, जो अधीनस्थ जो मामले न्यायालय होते हैं उनकी अपील सुनवाई करता है। कुछ हाई कोर्ट सिविल मामलों को सीधे हाई कोर्ट में लाया जाता था। नॉर्मली ये होता है कि आप अगर कोई सिविल मामला है, संपत्ति का, परिवार का, अपराध का कोई मामला है, वो डायरेक्टली केस होता है सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से जाता है हाई कोर्ट में। तो ठीक है इसमें, लेकिन हमारे कुछ हाई कोर्ट ऐसे हैं जिनमें डायरेक्टली सिविल मामले आ सकते हैं, जो अंग्रेजों के टाइम के मामले थे, जिसमें मद्रास, कलकत्ता और बम्बई, जहाँ डायरेक्टली सिविल मामले आ सकते हैं। इसके अलावा विधानमंडल और सांसदों के चुनाव से संबंधित कोई मामला हो वो डायरेक्ट हाई कोर्ट में जा सकता है, Supremecourt में डायरेक्टली नहीं जाता। चाहे इंदिरा गांधी का मामला हुआ, इंदिरा गांधी का मामला पहले हाई कोर्ट में गया, हाई कोर्ट ने उसके चुनाव को रद्द किया गया, फिर Supremecourt में गया, तो वो वाला मामला ये है आपका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। रिट जारी करने का क्षेत्राधिकार की मैं बात कर ही दी, आपको बता ही दिया कि Supremecourt जिस तरीके से आर्टिकल 32 के अंतर्गत रिट जारी करता है, हाई कोर्ट भी आर्टिकल 226 के अंतर्गत रिट जारी कर सकता है। लेकिन हाई कोर्ट की रिट जारी करने का जो शक्ति है वो Supremecourt की तुलना में ज़्यादा होती है, क्योंकि Supremecourt दोस्तों, जो Supremecourt है ये केवल आर्टिकल 32 के अंतर्गत केवल फंडामेंटल राइटों की रिट जारी कर सकता है, और हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के अंतर्गत किसकी जारी कर सकता है, ये सामान्यतः fundamental right plus legal right की रिट जारी कर सकता है। इसलिए हाई कोर्ट की पावर क्षेत्राधिकार ज़्यादा हो जाता है, और पीआईएल यहाँ भी जारी की जा सकती है, Supremecourt में पीआईएल जारी की जा सकती है। अपीली क्षेत्राधिकार मैंने बताया था कि इसका प्रारंभिक क्षेत्राधिकार ही अपीली क्षेत्राधिकार होता है, लेकिन ये सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है हाई कोर्ट का, अपील की सुनवाई करना। देविल जो दीवानी और सिविल मामले हैं उनकी सुनवाई कर सकता है, और कुछ हाई कोर्ट की बेंच, ध्यान रखना, एक ध्यान रखना अपील, एक तो हाई कोर्ट अपील कर सक, अपील सुनवाई करता है अपने सबॉर्डिनेट कोर्ट की, ठीक है ना। दूसरी अपने ही निर्णयों की जो बेंच जिसने सुनवाई की है उसकी बेंच की भी अपील सुनवाई कर सकता है, जिसे बोलते हैं लेटर्स पेटेंट। ये शब्द कई बार पूछा जा सकता है आपसे कि लेटर्स पेटेंट क्या है, तो ये है लेटर्स पेटेंट जिसमें हाई कोर्ट अपनी ही डिसीजन की सुनवाई कर सकता है, ठीक है। तो ये हम न्यायालय के बारे में पढ़ लें, और थोड़ी बहुत चीज़ें आप न्यायालय में देख लें, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वगैरह थोड़ा सा एक बार देख लेना बुक से, बाकी ये न्यायालय था। अब आपके लिए सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से दूसरा जो सिलेबस में ये पार्ट है आपका वो है ट्रिब्यूनल्स। ये आपका सिलेबस का पार्ट है।
इनको जानेंगे क्या होते हैं, कैसे आए और ये किस तरीके से महत्वपूर्ण हो सकते हैं, ये महत्वपूर्ण चीज़ है। ट्रिब्यूनल्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले इनके बारे में जानेंगे क्या होते हैं, इनको हम देखेंगे। देखो क्या होता है कि कई बार मामले Supremecourt के पास होते हैं, हाई कोर्ट के पास होते हैं, वहाँ न्यायिक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है, वहाँ वकील करने पड़ते हैं, एक डिसीजन लेने में बहुत सारा टाइम लग जाता है, तो हमारे डिसीजन बहुत या न्यायालयों के पास डिसीजन करने के लिए बहुत सारी चीज़ें रहती हैं। तो कुछ स्पेशल क्षेत्र के, जैसे अगर मान लो कोई पर्यावरण के मुद्दे की सुनवाई करनी है, जैसे मान लो कोई इनकम टैक्स के मुद्दे की सुनवाई करनी है, तो उस मुद्दे पर न्यायाधीश ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं होते। तो इसलिए हमने कुछ ट्रिब्यूनल्स की बात की। तो सबसे पहले स्वर्ण सिंह समिति ने इनकी रिकमेंडेशन की कि हमें एक ट्रिब्यूनल्स का अलग से गठन करना चाहिए जो एक वैकल्पिक विवाद निपटान के रूप में काम करेंगे। मेन विवाद निपटान कौन करता है? न्यायपालिका, लेकिन उससे बाहर भी विवादों का समाधान हो जाना चाहिए। इसके लिए स्वर्ण सिंह समिति है, इसने ये संस्तुति की। स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर हुआ। और बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत भारतीय संविधान के भाग चार ए में, ध्यान रखना, भारतीय संविधान का भाग फोर्टीन ए, चौदह ए जोड़ा गया और अनुच्छेद तीन सौ तेईस ए और तीन सौ तेईस बी में अधिकरण जोड़े गए थे। ये प्री का पॉइंट है, याद रखना। अधिकरण या ट्रिब्यूनल्स की जरूरत क्यों पड़ी? सबसे पहले यह था कि जो न्यायालय है, आप देख सकते हो लगभग तीन चार करोड़ के समथिंग न्यायालयों में मामले पेंडिंग है। तो जब वो इतने मामले पेंडिंग है तो उन अगर कोई महत्वपूर्ण विषय का मामला है तो उनमें वो सुनवाई उसकी अच्छे से नहीं हो सकती, इसलिए हमें ट्रिब्यूनल्स अलग से ज़रूरत है और न्यायालयों का भार भी कम कर सकते हैं। दूसरा, स्वशासन। आज हम गुड गवर्नेंस की बात करते हैं और गुड गवर्नेंस का एक लक्षण यह है कि त्वरित डिसीजन। अगर आज हमारे यहाँ कोई कंपनी है और कंपनी का कोई मामला फंस गया तो उस कंपनी चाहेगी, अब कोई बिजनेसमैन है उसका मामला, वो बिजनेस की मैन ये थोड़ी कि बीस साल तक चक्कर लगाएगा Supremecourt हाई कोर्ट के, उसको चाहे पैसा कुछ भी हो जाए तुरंत उसको डिसीजन चाहिए होता है, क्योंकि उसका मामला आर्थिक दृष्टि से अटका हुआ होता है। अगर मान लो कोई एक्स जगह कंपनी लगी, भूमि खरीदी किसी बिजनेसमैन ने दस लाख कर दस हज़ार करोड़ रुपये उसमें लगाए और मामला चला गया Supremecourt में, Supremecourt दस साल बाद सुनवाई कर रहे हैं, इतने में दस हज़ार करोड़ का इतना इंटरेस्ट हो जाएगा, वो आदमी डूब के भग जाएगा, ठीक है ना। इसलिए अगर हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट करना है, निवेश को अट्रैक्ट करना है, तो कुछ आर्थिक क्षेत्र से जुड़े हुए मुद्दों का तुरंत निपटान होना चाहिए, इसके लिए अलग से डिसीजन चाहिए, इसलिए हमें ट्रिब्यूनल्स की ज़रूरत है। दूसरा, निर्णयों की विशेषता। अब मान लें Supremecourt अगर मान लें इनकम टैक्स के निर्णय है, अगर एन जी टी एनवायरमेंटल के मुद्दे हैं या अलग ट्राई से रिलेटेड मुद्दे हैं, अगर या कम्युनिकेशन, टेलीकम्युनिकेशन, अब इनमें क्या है, न्यायाधीशों को ये तो पता है कि कानून का ज्ञान होता है, लेकिन एनवायरमेंटल का ज्ञान थोड़ी होता है, इनकम टैक्स का ज्ञान थोड़ी होता है। इसलिए विशेषज्ञता हेतु हमारे पास डिसीजन हेतु अलग संस्था होनी चाहिए, वो है ट्रिब्यूनल्स। और न्यायिक विकेंद्रीकरण, भाई न्यायालय केवल Supremecourt हाई कोर्ट तक ही सीमित क्यों रहे, न्यायालय अंत तक जाना चाहिए, हर व्यक्ति तक पहुंचना चाहिए। इसलिए इसको न्यायालय को डिसीजन करने के लिए न्याय हर तक पहुंचना चाहिए, इसलिए न्याय के डिसीजन करने के लिए अलग अलग लोगों को मतलब इसको ज़्यादा से ज़्यादा डिसेंट्रलाइजेशन कैसे है। प्राकृतिक न्याय, देखो, प्राकृतिक न्याय का मतलब है कि हर किसी व्यक्ति को अपना पक्ष रखने का पूरा अधिकार है, उसको पूरा मौका दिया जाना चाहिए, उसी के बाद डिसीजन होना चाहिए। लेकिन हाई कोर्ट, Supremecourt और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, इसमें अगर किसी व्यक्ति को अगर कोई बात रखनी है तो वो खुद डायरेक्टली नहीं रख सकता, वकील के थ्रू रख सकता है। तो भाई कोई व्यक्ति क्या खुद अपनी बात नहीं रख पाएगा? वकील पता नहीं कितना घुमा फिरा के उसकी बात रखता है। इसीलिए इसीलिए ट्राइब्यूनल्स में आपको वकीलों की जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली अपनी बात रख सकते हो। तो प्राकृतिक न्याय के लिए बहुत जरूरी है। और प्रिय क्रियात्मक, हमारे न्यायिक प्रणाली में प्रोसीजर को फॉलो किया जाता है, डिसीजन को नहीं। यहाँ बोला गया कि प्रोसीजर जाए कहीं परिणाम अच्छा आना चाहिए डिसीजन से, तो इसीलिए हमारे यहाँ अधिकरण की व्यवस्था की गई है और ये स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुति के आधार पर किया गया था। अब अधिकरणों की प्रकृति क्या होती है, ध्यान रखना, अर्ध न्यायिक होते हैं क्योंकि इसमें न्यायाधीश भी होते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर भी शामिल होते हैं, इसलिए और इसके निर्णय तुरंत होते हैं, फर्स्ट फटाफट डिसीजन होंगे। और यह है केवल ध्यान रखना। लेकिन इसमें एक चीज़ है, ये केवल आर्थिक दंड ही देते हैं, क्रिमिनल दंड नहीं देते, शारीरिक दंड देने का अधिकार इनके पास नहीं होता। और इस आधार पर, इस आधार पर हमने एक ट्रिब्यूनल बनाया था, कैट, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल, जो मुख्य रूप से उन्नीस सौ पचासी की संसदीय विधि के द्वारा बनाया गया था। और आर्टिकल थ्री थर्टी थ्री ए में ये प्रशासनिक ट्रिब्यूनल रखा गया था। और 332 में अदर सभी ट्रिब्यूनल्स, चाहे वो हमारा पर्यावरण को लेकर के एनजीटी हो, चाहे इनकम टैक्स को लेकर के I T A T हो, थ्री थर्टी थ्री बी में, three thirty sorry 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 अच्छा तीन सौ तेईस ए में तो रखा गया कैट, और तीन सौ तेईस बी में अदर ट्रिब्यूनल्स हैं। जितने भी अदर ट्रिब्यूनल्स हैं, चाहे आप एनजीटी की बात कर सकते हो, I T A T income tax appellate tribunal है, इसकी बात कर सकते हो, ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं आपके थ्री थ्री ट्वेंटी थ्री में। अब हम कैट की बात करें तो कैट थोड़ा सा फेमस रहता है, इसलिए थोड़ा ध्यान रखना। कैट का मतलब है जितने भी प्रशासनिक अधिकारी होते हैं उनके निलंबन, उनकी प्रमोशन, उनके साथ किसी प्रकार का कोई गलत तरीके से अगर ट्रांसफ़र हुआ है तो वो यहाँ पर अपना डिसीजन, यहाँ पर अपील कर सकता है कैट में। और ये कैट काफ़ी हद तक उनके पक्ष में फैसला देता है, कैट काफ़ी हद तक, ठीक है ना। कैट का यह है कि इसमें एक अध्यक्ष, सोलह उपाध्यक्ष, उन्नीस सदस्य होते हैं। अध्यक्ष का कार्यकाल अड़सठ ईयर, उपाध्यक्ष का पैंसठ ईयर, ये बेसिकली जो मुख्य रूप से। लेकिन कैट के मामले हैं वो सभी कर्मचारियों पर लागू होते हैं। सेना के लिए अलग से मामले होते हैं, इसलिए सेना के मुद्दे पर नहीं लागू होंगे। संसद के न्यायालय, संसद के जो कर्मचारी वो अलग होते हैं और न्यायालय कर्मचारी वो कैट के अंतर्गत नहीं आते, उनके डिसीजन अलग तरह के होते हैं। लेकिन अदर सेंट्रल सर्विस के जितने भी एम्प्लॉई हैं उनके डिसीजन यहीं पर होते हैं। ये बेसिकली इनके बारे में इंफॉर्मेशन थी। लेकिन एक मुद्दा सबसे बड़ा इनके सामने उठ के आया और वो यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था। एक मुद्दा हमेशा आया है कि एक मुद्दा आया कि अधिकरण है और न्यायपालिका, इन दोनों को लेकर एक मुद्दा आया। न्यायपालिका ने सरकार के ऊपर यह आरोप लगाया कि भाई अधिकरण उनकी स्वतंत्र न्यायपालिका की जो थीम है उसको उल्लंघन करते हैं, मतलब उसका उल्लंघन करते हैं।
तो ये अधिकरण और न्यायपालिका की बात करें तो बोला गया कि देखो जो अधिकरण है ये न्यायपालिका के शक्ति पृथक्करण का उल्लंघन करते हैं। क्यों? क्योंकि अधिकरण किसके कंट्रोल में रहते हैं? विधि मंत्रालय के अंतर्गत। तो ये सरकार का कंट्रोल रहता है और सरकार इसमें क्या है, एक तरह से न्यायिक निर्णय दे रही है, जबकि न्याय निर्णय का काम किसका है? न्यायपालिका का। तो इसको लेकर के या न्याय न्यायपालिका की स्वायत्तता को भी सीमित करते हैं, क्योंकि जो डिसीजन न्यायपालिका के द्वारा देना चाहिए वो डिसीजन इनके द्वारा दिया जाता है, तो ये तो सरकार के अंदर में रहते हैं। तो इसलिए न्यायिक स्वायत्तता और न्यायिक शक्ति पृथक्करण को ध्यान में रखते हुए ये केस आया। इसी को लेकर के यूपीएससी ने एक बार क्वेश्चन पूछा है, वो ये दिया दो हज़ार उन्नीस में क्वेश्चन पूछा था। देखो देखो केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण जिसकी स्थापना केंद्र सरकार कर्मचारी द्वारा उनके विरुद्ध निर्णय और शिकायतों के लिए की गई थी, आजकल एक स्वतंत्र न्यायिक प्राधिकरण के रूप में अपनी शक्तियों का प्रयोग कर रहा है। एक तो यह है। तो ट्रिब्यूनल्स को लेकर क्वेश्चन एक बार आया था यूपीएससी ने, देखो ये कैट से लेकर क्वेश्चन पूछा है कि कैट जिसकी स्थापना केंद्र सरकार के कर्मचारियों के आरोप के विरुद्ध शिकायतों के निवारण के लिए हुई, आज एक स्वतंत्र न्यायिक प्राधिकरण के रूप में अपनी शक्तियों का प्रयोग कर रहा है। तो कैट के जो डिसीजन है उसमें, और ये कहा गया कि स्वतंत्रता पूर्वक कर रहा है, तो ये इसमें एक बार एक बार क्वेश्चन आया कि क्या ये प्रशासनिक की जटिलता बढ़ाता है, न्यायपालिका का स्ट्रक्चर है उसको कुछ स्वतंत्रता को सीमित कर रहा है, उसको लेकर क्वेश्चन आया था कि क्या अधिकरण न्यायपालिका के अधिकार क्षेत्र को सीमित कर रहे हैं या नहीं कर रहे, इसको लेकर क्वेश्चन आया था। तो दूसरी बात यह है कि देखो ये क्वेश्चन तो नहीं, वो दूसरा क्वेश्चन था, लेकिन इसमें एक चीज़ बात है कि अधिकरण न्यायपालिका के शक्ति पृथक्करण का उल्लंघन नहीं करते, बल्कि ये न्यायपालिका के उल्टी जो न्यायपालिका है उसके जो डिसीजन है जो पेंडिंग रहते हैं उनको उल्टी शीघ्र तरीके से निपटान कर देते हैं ताकि न्यायपालिका अपने अन्य डिसीजन में वो चीज़ कर सके। तो जब भी क्वेश्चन आए तो चीज़ ध्यान रखना कि ये इनकी आलोचना नहीं करना है, इनको बैलेंस बना करके आपको बोलना है, ठीक है। इसके बाद आती है आपकी लोक अदालत है। लोक अदालतें क्या होती है सबसे पहले ये ध्यान रखना। लोक अदालतें मतलब ये high court, supreme court, district court, ये डायरेक्टली एक दिन पब्लिक अदालत के रूप में काम करते हैं, जिस दौरान कोई भी महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उन मुद्दों का कोई केस है वो आते हैं इसमें, और लोक अदालतें उसमें डायरेक्टली डिसीजन देती है सेम डे। तो ये क्यों विधि के क्यों इंपॉर्टेंट है? सबसे महत्वपूर्ण विधि के शासन, क्योंकि विधि का शासन सभी तक पहुंचे और सभी को न्याय मिले, उसके लिए आपको पता है लोक अदालत जरूरी है। हर कोई व्यक्ति हाई कोर्ट Supremecourt नहीं पहुंच पाए, लोक अदालत जरूरी है जो उसके निर्णयों को सुनवाई करे, उसके बातों की सुनवाई करे। प्राकृतिक न्याय, इसमें भी वकील की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली जाएंगे अपनी बात रखेंगे। नीति निर्देशक तत्व, नीति निर्देशक तत्व में पूर्ण न्याय की बात की गई है, ये न्याय सभी को निःशुल्क न्याय उपलब्ध करवाया जाएगा, तो लोक अदालत के माध्यम से गरीब से गरीब व्यक्तियों को न्याय मिल जाता है, आम लोगों तक आराम से पहुंच जाती है, और इसलिए सामाजिक न्याय के अकॉर्डिंग होती है। क्योंकि देखो लोक अदालत में यह है कि हाई कोर्ट में पहुंच पाना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि हाई कोर्ट के एक वकील की फीस कोई लाखों करोड़ों में होती है, कोई व्यक्ति इतनी फीस नहीं दे सकता, ठीक है। तो इसलिए लोक अदालतें स्थापित की गई ताकि व्यक्तियों के डिसीजन, व्यक्तियों की जो न्याय है उनको दिया जा सके।
तो इनकी विशेषता क्या है, ये आपको ध्यान होना चाहिए, प्री में क्वेश्चन आता है कई बार। पहली विशेषता ये कि निःशुल्क न्याय, इनमें डिसीजन के लिए ना तो वकील को पैसा देना पड़ता है, ना खुद किसी प्रकार का कोई पैसा नहीं देना पड़ता। हर व्यक्ति आएगा और अपनी बात रखेगा और उसके आधार पर डिसीजन होएंगे। वकील करने की जरूरत नहीं है, कोई व्यक्ति अपना स्वयं की बात खुद ही रख सकता है। इसमें भी परिणाम पर फोकस किया जाता है। प्रोसीजर फॉलो में तो डायरेक्टली देखा जाएगा, डिसीजन देखेंगे, अदालत एक दिन बैठेगी फिक्स दिन, सभी महत्वपूर्ण जो केस पेंडिंग है उनको बुलाया जाएगा, उनकी बात सुनी जाएगी और उसी टाइम डिसीजन दे दिया जाएगा। इसलिए इनकी प्रक्रिया बहुत आसान है, लेकिन ये केवल सिविल मामलों के लिए है, आपराधिक मामले लोक अदालत में नहीं आते। सिविल मामले मान लें दो व्यक्तियों में मामला चल रहा है कोई संपत्ति को लेकर के, दोनों को बुलाया जाएगा, आ जाओ भाई यार संपत्ति इतने दिन से अटकी हुई है, दस साल से संपत्ति अटी अटकी हुई है, उस पर स्टे लगा रखा है, ना तो उससे आपको मिल रहा ना उससे आपको मिल रहा, दोनों समझौता कर लो ताकि खुद कुछ तो मिल जाएगा। इस तरीके से लोक अदालतें समझौता भी करवा देती है, फास्ट डिसीजन देती है, ध्यान रखना। लेकिन लोक अदालत के निर्णय के विरुद्ध आप कहीं भी अपील नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसमें जो डिसीजन होता है वो सहमति के आधार पर होता है, थोपा नहीं जाता। 2002 में स्थायी रूप से लोक अदालत को स्थापना की जाने लगी, नालसा एक्ट लेके आया गया था, उसके अंतर्गत इनकी स्थायी रूप से स्थापना की जा सकी। तो ये इसलिए नालसा आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके बाद नालसा की अगर बात करें आप, तो नालसा एक्ट के बारे में सुना होगा। ये नेशनल जो एडवाइजर लीगल सर्विस वाला है, निःशुल्क न्यायिक सहायता हेतु से एक्ट को लाया गया था, क्योंकि हमने ये बोला गया कि भाई हमने लोगों को मौलिक अधिकार दे दिए, हमने लोगों को विधि का शासन दे दिया, लेकिन गरीब व्यक्ति उस न्याय तक पहुंचेगा कैसे? अगर मान लें मेरे फंडामेंटल राइट का उल्लंघन ही हो रहा है तो मैं डायरेक्ट Supremecourt में रेट करूंगा, मुझे वकील चाहिए, वकील लगाएगा एक करोड़ रुपये, दस लाख रुपये, बीस लाख रुपये, गरीब आदमी कहाँ से लेके आएगा? तो फिर मौलिक अधिकार किस बात के? तो ये मामला आया Supremecourt के पास। तो बाद में सरकार ने, Supremecourt ने डिसीजन बोला कि ऐसा तंत्र डेवलप किया जाए जो कहीं ना कहीं लोगों को न्याय तक पहुंच सके, इसलिए नालसा एक्ट लेके आ गया था। तो नालसा एक्ट किसके अकॉर्डिंग है? डीपीएसपी, क्योंकि डीपीएसपी के अंतर्गत आर्टिकल 39 में निःशुल्क न्याय की बात लिखी हुई है, निःशुल्क न्यायिक सहायता, हर व्यक्ति तक न्याय पहुंचे उसकी बात लिखी हुई है। इसके अलावा प्राकृतिक न्याय, हर व्यक्ति तक अगर न्याय बात पहुंचेगी, डिसीजन रखेगा, हर व्यक्ति अपनी बात रखेगा, इसलिए। और विधि की समानता, क्योंकि विधि का शासन सभी तक है, लेकिन हर किसी की विधि तक पहुंच भी तो होनी चाहिए, इसलिए निःशुल्क न्यायिक सहायता बहुत जरूरी है। तो नालसा एक्ट आया। नालसा एक्ट के अंतर्गत ध्यान रखना उन्नीस सौ पिचासी पचानवे में हमने नालसा के अंतर्गत हमने निःशुल्क न्यायिक सहायता एक अधिकरण का गठन किया गया, और इसमें यह था, ध्यान रखना एक्ट पिचासी में आया, पचानवे में नालसा वो उसका गठन किया गया। इसमें लोक अदालतें इसमें दो तरीके की चीज़ थी, इसमें लोक अदालत की व्यवस्था की गई थी और ग्राम पंचायत न्यायालय की व्यवस्था की गई थी, यानी कि न्यायालय का ज़्यादा से ज़्यादा डिसेंट्रलाइजेशन हो, इसलिए इसमें ग्राम पंचायत न्यायालय और लोक अदालत दोनों की बात की। लोक अदालत को 2002 में स्थायी मान्यता दे दी और ग्राम पंचायत न्यायालय को 2008 में ग्राम न्यायालय एक्ट के अंतर्गत स्थापित करने की बात हुई। ये ग्राम न्यायालय एक्ट 2008 के अंतर्गत स्थापित हुई। ग्राम न्यायालय स्थानीय लेवल पर न्यायालय होते हैं। होता क्या था कि पहले का ग्राम पंचायत गाँव में जो डिसीजन है वो गांव की पंचायतें सुना देती थी, लेकिन समय के साथ उनके डिसीजन अप्रासंगिक होने लगे। इसलिए सरकार ने सोचा कि यार एक डिसीजन देने के लिए एक लोकल लेवल पर अथॉरिटी होनी चाहिए और इसलिए ग्राम न्यायालय की स्थापना की। अब ग्राम न्यायालय को 2008 के अंतर्गत क्या दिया गया, दर्जा दिया गया। ध्यान रखना, स्थानीय स्तर पर होंगे सिविल, ध्यान रखना ग्राम न्यायालय दोनों प्रकार के मामलों की सुनवाई कर सकते हैं, सिविल मामले और आपराधिक मामले। लेकिन ध्यान रखना इनके मामलों की अपील की जा सकती है, तहसील लेवल के जो न्यायालय होंगे उनमें इनके मामलों की अपील की जा सकती है। जबकि लोक अदालत 2002 के अंतर्गत स्थापित हुई, ये सभी स्तर पर होती है, high court, supreme court, district court, सभी स्तर पर। ये केवल दीवानी मामलों की सुनवाई करती है, जबकि ये दोनों की। लेकिन इनके न्यायालय निर्णयों के विरुद्ध आप अपील नहीं कर सकते, क्योंकि डिसीजन कैसे होते हैं, सहमति से। एक तरह से लोक अदालत समझौता होती है, कोई डिसीजन नहीं होती, क्योंकि डिसीजन में क्या होता है, एक पक्ष का होता है, एक को फायदा दूसरे को नुकसान। लेकिन लोक अदालत में सामान्यतः दोनों को समझौता किया जाता है। ये दोनों में अंतर है। अगर आपसे पूछा जाए लोक अदालत और स्थानीय न्यायालय में क्या अंतर है, या हम कह सकते हैं ग्राम पंचायत न्यायालय में क्या अंतर है, ये अंतर है, लेकिन दोनों में समानता है। दोनों प्राकृतिक न्याय की स्थापना करती है, क्योंकि दोनों में वकील वकील करने की ज़्यादा जरूरत है नहीं है। दोनों परिणाम आधारित रिजल्ट देती है, तुरंत डिसीजन देंगी, और दोनों विधि के शासन को ज़्यादा से ज़्यादा व्यापक और विस्तार बनाती है, इसलिए ये बहुत जरूरी है। इसके बाद आता है मध्यस्थता और सुलह। कोएलियसंस वाली जो वास्ता है, कॉन्सिलिएशन में, कि जरूर नहीं कि हर मामला कोई अगर किसी में विवाद हुआ है तो वो विवाद हाई कोर्ट में जाए, Supremecourt में जाए, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जाए, या न्यायपालिका में ही जाए, या वो विवाद किसी ट्रिब्यूनल में जाए, इसलिए तो वो विवाद कहीं जगह जाए। इसलिए कुछ विवाद ऐसे थे जिनमें हो सकता है कि मामला समझौते से चल जाए, और जितने भी ज़्यादातर आर्थिक क्षेत्र के डिसीजन होते हैं, बिजनेसमैनों के कोई डिस्प्यूट होते हैं, वो चाहते हैं कि समझौते के माध्यम से हो जाए ताकि दोनों को नुकसान ना हो। इसलिए हमने एक वैकल्पिक विवाद सिस्टम के रूप में एक अलग सिस्टम डेवलप किया जिसका नाम है मध्यस्थता एवं सुलह, यानी कि वही समझौता, कंसेंट और कोइलेशंस वाली जो कॉन्सिलिएशन बोलते हैं इसको, कॉन्सिलिएशन, इन दोनों के माध्यम से डिसीजन होते हैं। तो ये ज़रूरत क्यों है, क्योंकि जब कोर्ट से बाहर अगर मामला निपटता अच्छी बात है, और ध्यान रखना बिजनेसमैन हमेशा चाहेंगे कि उनका मामला कोर्ट से बाहर ही निपटे, क्योंकि कोर्ट में फंसने के चक्कर है अनावश्यक उनकी टाइम और रिसोर्सेज दोनों बेस्ट होते हैं। दूसरी बात उदारीकरण की बात आ गई। उदारीकरण में कोई की एफ डी अटक रही है, कोई का निवेश अटक रहा है। अब ये क्या कोई किसी का अटक गया तो क्या न्यायालय थोड़े जाएंगे, इनको चाहिए अलग से विवाद निपटान तंत्र। और जब वैश्वीकरण की हमने स्थापना करी तो वैश्विक लेवल पर जिस तरीके से डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म है, उसी आधार पर हमें भी क्या करना पड़ेगा, डिस्प्यूट सेटलमेंट मैकेनिज्म, ये हमें डेवलप करने पड़ेंगे, इसलिए हमने भी स्थापना की। निवेश को अट्रैक्ट करना है, तुरंत डिसीजन देना होगा, ईज ऑफ डूइंग करने के लिए, गुड गवर्नेंस के लिए, ये बेसिकली चीज़ें, इनके लिए हमें अलग से एक क्या करना होगा, अलग से एक नया सिस्टम अपनाना होगा, वो था मध्यस्थ सुलह। क्योंकि पहले क्या था, डिसीजन पेंडिंग थे, न्यायपालिका में इतना डिसीजन है, किसी दिन न्यायाधीश छुट्टी पे, किसी दिन वकील छुट्टी पे, किसी दिन गवाह छुट्टी पे, इससे कोई भी डिसीजन आसानी से होता नहीं था, निर्णयों में बहुत देरी हो रही थी, प्रक्रिया बहुत जटिल थी, इसलिए हमने ये व्यवस्था की और इसके लिए संसद के द्वारा 2019 में एक्ट भी आया था। और ध्यान रखना, एक्ट आया तो सबसे पहले उन्नीस सौ पचानवे में आया था कि हम मध्यस्थता सुलह की जो संस्था है उनका गठन कर सके। बाद में 2019 में उसमें समय के अकॉर्डिंग संशोधन किया गया था। ये दो शब्दों को ध्यान रखना, एक है मध्यस्थता, एक है सुलह। मध्यस्थता में क्या है, इसमें निर्णय दिया जाता है, अर्थात दोनों को समझाया जाता है और उनको फिर डिसीजन देते हैं कि हाँ भाई ये डिसीजन होगा। सुलह में विकल्प दिए जाते हैं, तो ये कर ले तो ये कर ले, दो विकल्प होते हैं। इस तरीके से उनका थोड़ा ध्यान रखना। इसके बाद मध्यस्थ सुलह हम ये लेके आए थे, तो मध्यस्थ सुलह संशोधन अधिनियम 2019 आया था। इसके अंतर्गत स्थायी मध्यस्थता परिषद है, इसकी स्थापना की गई थी। स्थायी मध्य एक स्थायी मध्यस्थता परिषद है, इसका काम सौंपा गया कि भारत में मध्यस्थता सुलह इनका माहौल ज़्यादा से ज़्यादा बढ़े, इसको लेकर के हमें क्या करेंगे, नई नई रिसर्च करनी चाहिए, अदर देशों में कैसे मध्यस्थता और सुलह सक्सेस हो रही है इसके बारे में ये परिषद काम करेगी। और मध्यस्थता और सुलह के मुद्दे पर अगर हमें किसी प्रकार का कोई स्टडी करना है तो उसके काम भी यही करेगी। तो ये बेसिकली थी चीज़ें। इसके बारे में डिटेल से देखो, ये एक्ट था, ये मध्यस्थता के बारे में आप देख सकते हो, भारतीय मध्यस्थता परिषद इस एक्ट के अंतर्गत स्थापित की गई थी, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और मध्यस्थता के कार्य ये इसमें लिखे हुए हैं, आप इनको देख सकते हैं, ठीक है, ये कार्य हो गए। और मध्यस्थता की नियुक्ति कैसे होती है, इनकी गोपनीयता, समय सीमा, बेसिकली इन्फॉर्मेशन है, बस इनको एक बार गो थ्रू हो लेना, ये हमने आपको बता रखी है। ये क्षेत्राधिकार क्या है, अपील क्या है, बिल्कुल ठीक है ना। अब सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें एक पॉइंट और है जो हमें देखना है, और वो पॉइंट ये है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो है न्यायपालिका के समक्ष वर्तमान समीक्षाएं क्या है। अगर प्रेजेंटली हमारी न्यायपालिका का हम देखेंगे मामले, तो प्रेजेंटली हमारी न्यायपालिका कौन कौन सी चुनौतियाँ फेस कर रही है। तो सबसे महत्वपूर्ण है कि न्यायपालिका में जो माम लंबित मामले हैं उनमें लंबित मामले बहुत ज़्यादा है। जैसे एग्जाम्पल एक दे दें, उन्नीस सौ तिरानवे जो बम्बई ब्लास्ट की घटना हुई थी उसको तेईस साल बाद सज़ा मिली 2016 में। 2016 में नहीं, मतलब हाँ तेईस साल बाद 2016 में जाके उसको सज़ा मिली। आप अनुमान लगा सकते हो। अब वो व्यक्ति अगर तेईस, उसको बीस साल की भी सज़ा देते, वो ट्रायल से पहले ही बीस साल की सज़ा काट के आ गया। तो हमारे न्यायपालिका की सबसे बड़ी समस्या यह है कि उसके पास डिसीजन पेंडिंग बहुत ज़्यादा है।
दूसरा, बहुत जटिल है हमारे न्यायपालिका। अगर आप हाई कोर्ट के न्यायाधीश के वकील के पास भी जाएंगे तो बहुत महंगा वकील है, Supremecourt का वकील बहुत महंगा है। आम आदमी हाई कोर्ट के चक्कर लगाना नहीं चाहेगा, न्यायालय के चक्कर लगाना नहीं चाहेगा, वो बचना चाहेगा। दूसरा, प्रक्रिया पे बहुत फोकस किया जाता है। पहले डिफेंस का पक्ष सुना जाएगा, फिर उसके गवाह सुने जाएंगे, फिर उसके गवाह आज एबसेंट नहीं है तो कल सुने जाएंगे, दस दिन बाद टाइम दिया जाएगा। इतनी प्रक्रिया को फॉलो किया जाएगा कि आदमी न्यायालय के चक्कर में न्यायालय जाना ही बंद कर देगा। और दूसरी बात, इंग्लिश लैंग्वेज होती है। अब कॉमन आदमी कौन सा इंग्लिश लैंग्वेज जानेगा, क्या पता किस भाषा में वकील और न्यायालय न्यायाधीश सुनवाई कर रहे हैं। तो ये इस तरीके का जो स्ट्रक्चर बना रखा है न्यायपालिका का, एकदम गलत है। क्योंकि न्यायालय न्यायपालिका का मेन काम क्या, वकील और न्यायालय के न्यायाधीश के बीच में जो डिस्प्यूट मतलब वार्ताएं होती है, वही न्यायालय का पार्ट नहीं होता। वो उस व्यक्ति जिसके लिए वो न्यायालय दिया है वो भी उसको समझ में आना चाहिए। इसलिए कई बार आलोचना होती है कि जो न्यायपालिका में जो न्यायाधीश है वो अंग्रेजी में डिसीजन करते हैं, अंग्रेजी में वार्ता करते हैं, वो एक तरह से गलत चीज़ है। हमें लोकल लैंग्वेज में डिसीजन देना चाहिए और लोकल लैंग्वेज में ही मामले की सुनवाई करनी चाहिए। इसलिए इस पर फोकस करना चाहिए, इंग्लिश कल्चर को थोड़ा छोड़ना चाहिए। दूसरा, न्यायाधीशों की कमी, हाई कोर्ट और न्यायाधीश में आपको होता है दस लाख पर बीस, दस लाख की जनसंख्या पर बीस न्यायाधीश है, जबकि पचास होना चाहिए। तो अब संख्या कम रहेगी तो डिसीजन अच्छे से नहीं देखेंगे। ये सबसे महत्वपूर्ण है कि हमारे न्यायाधीश है, हमारे न्यायपालिका की समस्या, ये समस्याएं बनी हुई है वर्तमान। एक और समस्या अभी वर्तमान में उभर के आई है, लैंगिक संवेदनहीनता। न्यायपालिका के डिसीजन आप देख सकते हैं, इंदौर हाई कोर्ट के डिसीजन और बम्बई हाई कोर्ट के कुछ डिसीजन अभी थोड़े दिन पहले ये आए थे, महिलाओं को लेकर के ऐसे कमेंट के डिसीजन आए थे जिनको लेकर लगता है कि न्यायपालिका महिलाओं की संख्या का कम होना न्यायपालिका को लैंगिक संवेदनशीलता से दूर ले जा रहा है। तो एक एक समस्या न्यायपालिका की समस्या है, कई बार न्यायपालिका पर इस पर आरोप भी लगते हैं। एक न्यायपालिका का एक समस्या और लिख सकते हैं, न्यायपालिका का जो कॉलेजियम प्रणाली है उस पर क्वेश्चन मार्क है, ठीक है ना, ये चीज़ें। अब एक चीज़ है कि लंबित मामले क्यों बढ़ रहे हो आप सभी जानते हैं। लंबित मामला बढ़ने के कारण यह है कि वकीलों का व्यवहार, एक तो वकील आपको पता है कि वो चाहते हैं कि मामला जितना ज़्यादा पेंडिंग हो उतनी मेरी फीस बनेगी। दूसरा, न्यायाधीशों की संख्या कम है तो आसानी से न्यायाधीश क्या कर सकते हैं। अब न्यायाधीशों की संख्या ही कम है तो बेचारे डिसीजन कैसे देंगे, एक मामले पर निपटाई नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके पास टाइम नहीं है। प्रणाली प्रणाली इतनी जटिल है, पहले एक पक्ष आएगा फिर दूसरा पक्ष आएगा, फिर एक पक्ष का गवाह आएगा, फिर दूसरा पक्ष का गवाह आएगा। ये तो है नहीं कि एक दिन सबको बुला के डिसीजन दे दें, ठीक है ना। तो इस तरीके से अनावश्यक कई बार जो पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन है, आपने देखा होगा किसी का पड़ोसी का कुत्ता चुर गया, उसने लिटिगेशन डाल दिया, तो मतलब ऐसे लिटिगेशन डालना, और Supremecourt कई मामलों पे ऐसे इररिलेवेंट मामलों पे सुनवाई भी कर लेता है। अनावश्यक Supremecourt का भी टाइम जाता है, अनावश्यक महत्वपूर्ण मुद्दों से ध्यान डाइवर्ट भी हो जाता है इसलिए। और न्यायालय का कार्य करना सीमित समय, क्योंकि न्यायालय आपको पता है अभी स्कूल की छुट्टी नहीं आती, इतनी छुट्टी तो न्यायाधीशों की छुट्टी आती है। तो ये जो कल्चर है ना, इंग्लिश कल्चर है, इसको चेंज करना बहुत ज़रूरी है। भाई सरकार की जितनी भी ऑफिस है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की ऑफिस देखो, वो तो हमेशा काम करती है।
जो हमारे एम एल एम पीज हैं वो तो हमेशा फील्ड में काम करते हैं, तो फिर न्यायाधीश क्यों नहीं काम करते, उनको इतनी छुट्टी क्यों दी जाती है? लेकिन चूंकि वही है कि अब इस मुद्दे पर कोई संसद में बात होगी तो वो न्यायपालिका स्वतंत्रता की बात कर देगी, और न्यायपालिका खुद इसको करेगी नहीं, क्योंकि उनको तो इससे ऑब्वियसली छुट्टी चाहिए होती है। ये जो चीज़ है, रिलेवेंट चीज़ें हैं कि न्यायाधीशों को इतनी छुट्टी दी जाएगी, विंटर वैकेशन, समर वैकेशन, जितनी छुट्टी स्कूलों की नहीं आती उतनी छुट्टी हमारी न्यायपालिका की आती है, इससे भी कहीं ना कहीं मामले बहुत पेंडिंग में रहते हैं। तो इसलिए चीज़ें थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है, ये समस्याएं हैं। इसके अलावा एक टर्मिनोलॉजी ध्यान रखना, प्ली बार्गेनिंग। आपराधिक विधि संशोधन 2005 में इसको स्वीकार किया गया। मान लें वादी और प्रतिवादी के मध्य समझौता हो गया और अपराधी ने अपना गुनाह स्वीकार कर लिया। मान लें वादी और प्रतिवादी, वादी केस दायर करने वाला, प्रतिवादी उसको डिफेंस करने वाला। अब केस दायर किया जिसने और जिसके विरुद्ध केस किया, इन दोनों के बीच में एक समझौता हो गया और समझौता में जिसने जिसके विरुद्ध केस किया गया था उसने मान लिया कि हाँ मुझ पर गलती हो गई और मैं चाहता हूँ आपसे क्षमा मांगता हूँ या कोई भी कंपनसेट है उसको मान सकता हूँ। तो ऐसी स्थिति में न्यायपालिका उस मामले का निपटान कर देगी और उसको सज़ा कम दे देगी। यह है प्ली बार्गेनिंग, ठीक है। तो ये चीज़ आपको हो गई न्यायपालिका पूरी। ये थोड़ा सा एक बार देख लेना, कुछ है नहीं है इसमें। ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के न्यायाधीशों की बात लिखी हुई है, चलो इसको देख ही लेते हैं एक बार। ये मध्यस्थता की बात चल रही है, मध्यस्थों की नियुक्ति वगैरह कैसे होती है वो आपको बता दिया, बाकी कोई ज़्यादा चीज़ है नहीं है इसमें, एक बार गो थ्रू हो लेना इसमें बस। तो इस तरीके से न्यायपालिका की बेसिक चीज़, न्यायपालिका में क्वेश्चन है, ध्यान रखना, आप एक बात ध्यान रखना, यूपीएससी क्वेश्चन पूछेगी वो अकेले न्यायपालिका से नहीं पूछेगी, इनको फंडामेंटल राइट से जोड़ के, इनको ट्रिब्यूनल्स के जोड़ के, इनको शक्तियों के पृथक्करण से जोड़ के, इनको बेसिक स्ट्रक्चर से जोड़ के, या इनको संसदीय सर्वोच्चता से जोड़कर, या सामाजिक न्याय से जोड़कर, या प्रेजेंटली कोई इंसिडेंट घटित हो रहा है अभी सुप्रीम हमारे जो वॉइस प्रेसिडेंट है उसने आज ही, आज के अखबार में आपने देखा होगा, आज ही उसने स्टेटमेंट दिया कि बेसिक स्ट्रक्चर एकदम सही डिसीजन नहीं था। तो ऐसी चीज़ें हैं, इन मामलों को लेकर के ये बातें चल रही है। तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं मेंस में घुमा फिरा करके, लेकिन उसकी सबकी थीम यही होगी। तो इस तरीके से हमारा न्यायपालिका का ये टॉपिक खत्म हो गया दोस्तों। इसको आप एक बार किसी बुक में और एक बार हमारे नोट्स में अच्छे से पढ़ लेना, वीडियो के साथ कंप्लीट हो जाएगा। इससे रिलेटेड सारे फैक्ट है उनको आप कंप्लीट कर चुके होंगे। तो आपसे निवेदन है कि इस वीडियो को अंत तक देखें। इसके कुछ फैक्ट है वो हम प्री के क्रैश कोर्स में भी बहुत ज़्यादा फैक्ट है उनको शेयर कर दिया है। प्री के क्रैश कोर्स चल रहा है, उसमें पॉलिटी और हिस्ट्री चल रही है, जिनके छः छः लेक्चर अभी तक कंप्लीट हो चुके हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप इन चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इनको शेयर और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा हो। आप सभी को हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब हमारा अगला टॉपिक होगा लोकल गवर्नमेंट। लोकल गवर्नमेंट हमारा एक मेजर इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उसके बाद सब छोटे छोटे टॉपिक है उनको हम वैसे बता देंगे। तो इसी के साथ इस वीडियो को आप यहीं, हम यहीं समाप्त करते हैं। लोकल गवर्नमेंट को एक लेक्चर में हम ख़त्म करने की पूरी कोशिश करेंगे, ताकि स्थानीय शासन है हमारा, जिसमें काफ़ी चीज़ें हमारी।
mains के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारी चीज़ें उसमें आएंगी और क्वेश्चन भी हम देखेंगे उसमें जो आए हुए हैं। तो इस तरीके से ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। आप सभी से निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर और सब्सक्राइब करें। आप सभी को हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.